हेलो बच्चों, nice to meet you again. I am Alok sir. So today I uh, will discuss about connective tissue. Okay, connective tissue connect. Uh, do you know what is the connective tissue? Various tissue of organ जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, बोन टू बोन को भी कनेक्ट करते हैं, बोन टू मसल को भी कनेक्ट करते हैं। तो जो Connective Tissue है इनका नाम ही है कनेक्टिव, इसलिए ये क्या करते हैं, बोन टू बोन या बोन टू मसल को कनेक्ट करने का काम करते हैं, right. Okay, the main function of connective tissue is binding. जो मेन काम क्या है Connective Tissue का, बाइंड करना, right. After that the main function of connective tissue is supporting, packing different type of tissues and organ of body. तो जो, अ, हमने बताया Connective Tissue का मेन काम क्या है, कनेक्ट करना, जैसे कि बोन टू बोन कनेक्ट करना, बोन टू मसल कनेक्ट करना, ठीक है। और जो मेन काम है पैकिंग करना ही है। तो type of connective tissue are areolar type, cartilage, bone, tendon, ligament and blood. तो there are many type of connective tissues पाए जाते हैं हमारे बॉडी में, जिनमें से कुछ नाम मैं ले रहा हूँ, जैसे कि मैंने बताया कि एरोलर टिश्यू होते हैं, ठीक है, फिर कार्टिलेज टिश्यू होते हैं, बोन टिश्यू होते हैं, टेंडन होते हैं, लिगामेंट होते हैं एंड ब्लड होते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा एरोलर टिश्यू के बारे में एक थोड़ा सा डिबेट कर लेते हैं आपसे कि एरोलर टिश्यू जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं। They are present between the tissue and organ. जो टिश्यू और ऑर्गन के बीच में जो गैपिंग होता है वहां पे एरोलर टिश्यू पाया जाता है। अदर टिश्यू हो, कोई और टिश्यू हो, तो, अ, कोई टिश्यू है और उसके बीच में कोई, अ, ऑर्गन है, तो दोनों के बीच में जो गैपिंग बनेगी वहां पे एरोलर टिश्यू को क्या करेगा, फिलअप करेगा। The cell are embedded in the matrix. जो सेल होंगे वो मैट्रिक्स में एम्बेडेड होंगे of elastic and inelastic fibre. क्या काम करता है, बाइंड करता है एंड रिपेयर करता है बॉडी टिश्यू। फिर इसी तरह बेटा कार्टिलेज जो है, कार्टिलेज क्या करेगा, covering up the edge of bone and support the wind pipe. जो हमारे विंड पाइप को ये सपोर्ट करता है, राइट। नोज हो गया और ईयर पिन्ना हो गया, नोज एंड ईयर पिन्ना, तो इनमें भी ये कार्टिलेज के बने होते हैं। It consist of clear group of matrix having, कौन सा सेल से बना होता है, chondroblast in lacunae. And cartilage is the flexible, provide support to the, जैसे न्यूज के टिप पे देखो फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है, तो ये क्या है, सपोर्ट टू द फीचर्स। फिर आता है बेटा बोन। बोन की बात करोगे तो bone, uh, bone form the skeleton and vertebral animals. कहाँ मिलेगा, वर्टिब्रल एनिमल्स में मिलेंगे जिसके रिब बोन्स पाए जाएंगे, ठीक है। इट कंसिस्ट ऑफ कौन से बोन से, अ, कौन से ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स मिलेंगे, बोन में ऑस्टियोब्लास्ट, कार्टिलेज में कोंड्रोब्लास्ट, याद रखना कोंड्रोब्लास्ट कार्टिलेज में एंड बोन में ऑस्टियोब्लास्ट मिलता है, राइट। ओके, हार्ड टिश्यू होते हैं, hard matrix, calcium and phosphorus का डिपोजिशन हो जाता है और उसमें हाइवर्सन कैनल का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। क्या काम क्या करते हैं? इट प्रोवाइड मैकेनिकल सपोर्ट। क्या प्रोवाइड करते हैं? मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। They provide mechanical support and flexibility and protect the organ and give the shape to the body. Definitely इसी तरह एक टेंडन हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो जो टेंडन होते हैं वो कहाँ लोकेटेड होते हैं? मसल और बोन के बीच में, मतलब मसल और बोन को जो जोड़ने वाले ग्लू टिश्यू है या जो Connective Tissue है उन्हें हम टेंडन बोलते हैं। उन्हें हम क्या कह रहे हैं? टेंडन, ओके। तो tendon located between bone and muscle. These are non elastic fibre, ये नॉन इलास्टिक फाइबर्स होते हैं और व्हाइट कलर के होते हैं। Their function can not muscular bone and bone, right. Ligament आता है, लिगामेंट बोन टू बोन को कनेक्ट करता है। जो लिगामेंट है वो बोन टू बोन को कनेक्ट करेगा, ठीक है। जो हमारे बॉडी में मूवमेंट के एक बोन दूसरे बोन से कनेक्टेड है वो लिगामेंट के थ्रू है, ठीक है। Their cell and matrix have elastic fibre, इनमें इनके सेल और मैट्रिक्स में इलास्टिक फाइबर्स क्या है? अवेलेबल हैं, येलो कलर के होते हैं, और वही जो टेंडन था वो white colour. Ligament connect bone to bone, ठीक है, ये मेन फंक्शन है इसका। फिर हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर्स में। तो ब्लड में क्या पढ़ोगे? Through the heart and blood vessel. Blood कैसे फ्लो करता है हमारे बॉडी में, क्यों फ्लो करता है? क्योंकि इसे ट्रांसपोर्ट करना होता है फूड मटेरियल्स को, वेस्ट मटेरियल को किडनी तक और all part of the body तक, लंग्स तक, हार्ट तक। तो हमारे पूरे बॉडी में सर्कुलेशन होता है, ब्लड मूव करता है, क्योंकि इसका काम होता है ट्रांसपोर्ट करना waste material and food material. तो आर्ट जो ब्लड वेसल्स है, ये ब्लड जो किसमें फ्लो करेंगे, तो उस पाइप में फ्लो करेंगे जिसमें, जिसे हम ब्लड वेसल्स कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं बेटा? ब्लड वेसल्स कहते हैं। तो उन ब्लड वेसल्स को आर्टरीज, कैपिलरीज, वेन्स बोला गया है। क्या बोला गया है? आर्टरीज, कैपिलरीज एंड वेन्स, जिसमें जो ब्लड होते हैं बेटा प्लाज्मा और ब्लड कॉर्पल से मिलके बने होते हैं। प्लाज्मा देखो, प्लाज्मा जो है वो आई होप 55% है और जो ब्लड कॉर्पल्स है वो 45% है टोटल ब्लड का। तो जिसमें से ब्लड कॉर्पल्स को देखा जाए तो इसमें थ्री टाइप के सेल्स मिलते हैं। कितने तरह के सेल्स मिल रहे हैं बेटा? थ्री टाइप के सेल्स मिल रहे हैं। कौन कौन से? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। तीन तरह के हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स, राइट। ये तीन मिल, समझ में आ रहा है। आरबीसी को हम इरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं, डब्ल्यूबीसी को हम क्या बोलते हैं बेटा? ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं, एंड प्लेटलेट्स को क्या बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइट, राइट, याद रखना, ठीक है। तो इन तीनों टिश्यू के बारे में हम वन बाय वन करके डिबेट कर लेंगे, तब जाके आपका ये Connective Tissue कंप्लीट होता है। तो चलिए थोड़ा स्लो मोशन में इससे हम पढ़ने की कोशिश कर लेते हैं। Let's start now.
तो देखिए यहाँ पे जो Connective Tissue है, कैरेक्टर्स क्या होगा Connective Tissue का, what is the character? मैंने अभी जस्ट बताया था Connective Tissue क्या है कि वेरियस बॉडी टिश्यू ऑर्गन को कनेक्ट करते हैं, ठीक है, और बोन टू बोन को कनेक्ट करते हैं, मसल टू बोन को कनेक्ट करते हैं, बाइंड करते हैं, ठीक है। इनका फंक्शन ही यही होता है, बाइंड करना, पैकिंग करना, सपोर्ट प्रोवाइड करना। तो जो Connective Tissue provide the structural framework and support to the different type of tissue on forming abundant widely distributed tissue develop in the embryonic sperm. जब ये इनका एम्ब्रियोनिक स्पर्म मतलब जब ये स्पर्म रहता है तभी उसी समय ये Connective Tissue बनने शुरू हो जाता है, ठीक है। Fundamental animal tissue having secreted living cells embedded with the amorphous. Amorphous आप समझेंगे आगे, ये वर्ड है बहुत इजी है। Transport, transparent group absolutely are called matrix. तो एक लिक्विड मिलेगा जो जब मैट्रिक्स क्या होगा, लिक्विड होगा तो ब्लड बनेगा, जब मैट्रिक्स सेमी सॉलिड होगा तो कार्टिलेज बनेगा और हार्ड होगा तो बोन बनेगा, ठीक है। ये मैट्रिक्स पर डिपेंड करेगा Connective Tissue के टाइप। जो मैट्रिक्स ही हेल्प करता है बाइंड में, पैकिंग में एंड सपोर्टिंग में। तो matrix help in the binding, supporting and packing, ठीक है। Animal the matrix and fibre usually secreted by the cell. जो मैट्रिक्स और फाइबर हैं दोनों ये सेल के द्वारा सिक्रेट किए जाते हैं, जिसे जेली, जेली लाइक फ्लूइड बोल सकते हो, सेमी सॉलिड बोल सकते हो, ठीक है। Matrix Connective Tissue there are three types होते हैं, ठीक है। On the basis of matrix they are Connective Tissue further divided into three type. तो कितने तरह के मैट्रिक्स आपको देखने को मिलेंगे? Solid matrix, fluid matrix and semi solid matrix, ठीक है। तो जो सॉलिड मैट्रिक्स होगा वो बोन बनाएगा, जो सेमी सॉलिड होगा बेटा वो कार्टिलेज बनाएगा, और जो फ्लूइड मैट्रिक्स होगा वो ब्लड वेस्कुलर टिश्यू बनाएगा, मतलब कि ब्लड्स, ठीक है। चलिए कंपोनेंट ऑफ Connective Tissue की बात कर लेते हैं। तो there are component present in the Connective Tissue, कौन कौन से? इंटर इंटरसेलुलर मीडियम, ठीक है। उसके बाद आएगा Connective Tissue फाइबर, राइट। तो इसमें Connective Tissue इंटरसेलुलर मीडियम में क्या पढ़ना है, तो मैट्रिक्स कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन का जो बना होता है। Connective Tissue cells different types के होते हैं। Fibroblast produce fibre and matrix. Fibroblast जो होंगे वो क्या प्रोड्यूस करेंगे बेटा, याद रखना, fibre and matrix. Adipose cells जो होते हैं, adipocytes, lipocytes, they store fat. तो who store the fat? Adipose cell which occur in the adipose tissue. Okay, याद रखना है, आगे काम आएगा। Plasma cell synthesize the antibodies. Plasma cell क्या सिंथेसाइज करती है? एंटीबॉडी सिंथेसाइज करती है, राइट। ओके, मास्ट सेल जो होते हैं वो प्रोड्यूस हिस्टामिन, हिपैरिन, ठीक है, सेक्रोटीन। ये जो मास्ट सेल है ये हिस्टामिन, हिपैरिन एंड सेक्रोटीन जो ब्लड क्लॉटिंग में काम आएगा बेटा। They are involve in the inflammation of infected area, जहां पे सूजन या कहीं कट जाता है वहां पे उस एरिया में ये हेल्प करता है। मैक्रोफेज जो होते हैं ingest cell debris and foreign bodies. Immunocyte की बात करें तो प्रोड्यूस एंटीबॉडी। इम्यूनोसाइट्स क्या होते हैं? ऐसे सेल हैं जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं। सेकेंड टाइप में आते हैं जो Connective Tissue फाइबर्स के नाम से जानते हैं। ये थ्री टाइप्स को होते हैं, कौन कौन से? Collagen fibre, elastin fibre and rectilinear fibre, ठीक है। आफ्टर दैट अगर जनरल फीचर्स की बात करते हैं, Connective Tissue की जनरल फंक्शन की बात करें तो ये होगा बाइंड स्ट्रक्चर एंड द, जैसे muscle to skin, muscle to bone and bone to bone को बाइंड करने में हेल्प करता है। Connective tissue protect the sheath around the delicate organ like a spleen, kidney, testis, okay. And skeleton connective tissue, bone and cartilage, जो स्केलेटन Connective Tissue है जिसमें बोन एंड कार्टिलेज आते हैं वो सपोर्टिंग फ्रेमवर्क बनाते हैं। वैस्कुलर Connective Tissue जो है वो हेल्प करते हैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ मटेरियल में, जैसे कि गैस हो, फूड हो, हार्मोन हो, वेस्ट मटेरियल हो, इन सभी को ट्रांसपोर्टेशन में क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं, जिसके वजह से ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरे ऑक्सीजन को पहुंचा देता है और न्यूट्रिएंट भी पहुंचा देता है हर एक पार्ट ऑफ द बॉडी, मतलब सेल को। और वहां से जो वेस्ट मटेरियल कलेक्ट करता है वो किडनी में फिल्टर होता है, जो गैसेस वेस्ट मटेरियल है वो अगेन हार्ट में आता है, हार्ट पंप कर देता है लंग्स को, लंग्स क्या करता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस और वाटर वेपर को आउट कर देता है by the process of breathing. Adipose connective tissue help in storage of fat, it form the shock proof cushion and heat, kidney, various of, uh, ovaries and eyeballs. Number of cell present in connective tissue provide the protection, microbes and toxic substance. Toxic मतलब poisonous substance, ठीक है। हिम फिर आता है बेटा bone marrow, which help in the formation of blood cell. Bone marrow के अंदर हीमोपैक्टिक बोन मैरो पाए जाते हैं, जो हीमोपैक्टिक बोन मैरो है वही ब्लड सेल का फॉर्मेशन करते हैं। Component of connective tissue involve in the repair of injuries. जब भी कोई इंजरीज हो रही है तो जो Connective Tissue है वो इंजरी हेल्प करता है। तो Connective Tissue के कितने टाइप है वो मेन है हमारे लिए। क्या पढ़ना हमें? Areolar and loose connective tissue एक ही को बोलते हैं, तो हम पहले पढ़ेंगे एरोलर टिश्यू। ओके, फिर पढ़ेंगे dense regular connective tissue, adipose tissue, skeleton tissue, fluid connective tissue, right. इतने सारे टॉपिक्स को हम कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, राइट। तो सबसे पहले हम एरोलर टिश्यू की बात कर लेते हैं। Areolar tissue also known as connective tissue. Areolar tissue को हम क्या बोलते हैं बेटा? Connective Tissue बोलते हैं। It consist of transparent jelly like sticky substance, highly vascular matrix connecting number of fibres, abundant mucin जो बने होते हैं। तो फाइबर जनरली टू टाइप्स को होते हैं, white collagen fibre and made up of protein and collagen, ठीक है। Boiling water change into gelatin and yellow elastic fibre. वहीं collagen fibre provide the flexibility strength, whereas elastic fibre provide stickly. तो लोकेशन क्या होगा, एरोलर टिश्यू कहाँ पाया जाएगा हमारे बॉडी में? तो ये वाइडली कहाँ पाए जाते हैं? Epithelial of many vascular organ like a wall of blood vessels and joint at the skin to muscle को, जहाँ ज्वाइनिंग हो रही है स्किन और मसल की, वहाँ पे बेटा एरोलर टिश्यू पाया जाए, ठीक है। ये जो डायग्राम है एरोलर टिश्यू का डायग्राम, ओके। इसमें आपको, अ, कलर्स तो नहीं दिखाया गया है, बट ये समझ जाइए कि ये फैट सेल है, ठीक है। इसको स्मूथ मसल फाइबर्स बोलते हैं, ब्लड वेसल्स इसमें है, एंडो, अ, एंडोथीलियम सेल भी है कैपिलरीज में, फाइब्रोब्लास्ट सेल है, कोलेजन व्हाइट फाइबर है, ठीक है, कोलेजन फाइबर आप plasma, uh, collagen fibre and plasma cell भी है, इलास्टिक फाइबर्स भी है, माइक्रोफे क्या है मैक्रोफेज भी है और मास्ट सेल भी है, फैट सेल भी है यहाँ पे, ठीक है। तो there are many things in the areolar connective tissue. तो एरोलर Connective Tissue हेल्प क्या करेगा बेटा, मोस्टली ये डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं वेंथ मतलब एपिडर्मिस ऑफ स्किन में मिलते हैं, ठीक है। फंक्शन इनका यही है कि bind skin with the muscle, muscle skin को मसल से बाइंड करने में ये हेल्प करता है, ब्लड वेसल के वॉल पे अटैच होता है, nerve to the surrounding tissue, ये नर्व्स के चारों तरफ सराउंडेड होते हैं, तो मेक जिसके वजह से स्किन क्या होती है, इलास्टिक विदाउट, uh, स्टैंडिंग स्ट्रेचेस, बहुत ज्यादा इलास्टिक हो जाती है due to the areolar Connective Tissue के वजह से, ठीक है। तो ये आपका फंक्शन क्या क्या, what is the function of areolar Connective Tissue, तो यही है, बाइंड करेगा है, ठीक है, स्किन को मसल से, पहला काम हो गया, ठीक है। और वेसरल ऑर्गन ब्लड, जो वेसरल ऑर्गन ब्लड है, ठीक है, तो उनको blood vessels and nerves with the structurally body and help the healing of, of wounds, जहाँ चोट लगता है वहाँ पे बाउंड करने में हेल्प करता है। It help in the combating and foreign particles of substance, substance toxin substance या फॉरेन पार्टिकल लाइक पैथोजन से बचाता है, ठीक है, एंड सो ऑन।
फिर आता है बेटा डेंस रेगुलर या Connective Tissue, जिसको क्या बोलते हैं, फाइब्रस Connective Tissue के नाम से जानते हैं। इसको टेंडन एंड लिगामेंट भी बोलते हैं। फाइब्रस Connective Tissue क्या है, टेंडन एंड लिगामेंट, मतलब इसको डेंस रेगुलर Connective Tissue के नाम से जाना जाता है। Dense regular connective tissue, fibrous connective tissue, it is also known as fibrous connective tissue. It characterized by the order dense packed uh, collection of fiber and cell. Fibers are loose, elastic nature, dense regular connective tissue and component of tendon and ligament. तो टेंडन क्या है एंड लिगामेंट क्या है, इसी में हमें समझने की जरूरत है, ठीक है। ओके, तो tendon and tendon thought and बोल सकते हैं कि ये मैट्रिक्स, जो कोलेजन फाइबर है, they connect the muscle with bone. जो टेंडन होते हैं बोन टू मसल को या मसल टू बोन को कनेक्ट करते हैं। तो cord like dense white fiber connective tissue, great strength and limited flexibility होती है इसमें। Tendon are form parallel bundle and white collagen fiber, row the fat elongated fibroblast and tendinocytes bone. By the help of moving bone and contract the relaxation of the muscle. इसी तरह लिस-, अ, मतलब इतना जानो कि बोन, अ, जो, अ, कोलेजन फाइबर्स हैं, जो फाइब्रोब्लास्ट हैं, इन दोनों को अटैच करता है, ठीक है। कौन अटैच करता है, टेंडन करता है। यही आता है बेटा लिगामेंट। तो ligament cord like dense yellow fibres होते हैं, ठीक है, having considerable strength and height of electricity elasticity. A ligament consist number of yellow elastin fiber, bundle of white collagen fiber arrange various and fib-, fibroblast is created between the fibers. A ligament join bone to bone. Okay, ligament का क्या काम है, बोन टू बोन को ज्वाइन करता है। तो जैसे ये टेंडन हो गया, मसल हो गया, बोन हो गया एंड लिगामेंट। तो डिफरेंशिएट पूछा जाता है बेटा, what is difference between ligament and tendon. तो सबसे पहला आप बताना टेंडन में it tough and less elastic nature, who tendon, but it strong and elastic in nature, who ligament. वहीं टेंडन की बात करें तो येलो, अ, इसमें येलो फाइबर्स इलास्टिक फाइबर्स नहीं मिलते हैं, इसमें व्हाइट, अ, अ, इसमें व्हाइट येलो मिलते हैं और इन गुड नंबर्स में होते हैं, right. After that continuous parallel bundle of white fibres का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। सो बेटा आई होप आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी, tendon and ligament. So you can say that tendon, uh, tough and less elastic in nature, but ligament जो होता है वो strong and elastic in nature.
अगर टेंडन की बात करें, इसमें येलो इलास्टिक फाइबर्स कम होते हैं, व्हाइट इलास्टिक फाइबर्स ज्यादा होते हैं। लिगामेंट में देखा जाए तो येलो इलास्टिक फाइबर्स अच्छे होंगे नंबर्स में और व्हाइट कम होंगे। फिर हम बात करें टेंडन में तो contain parallel bundle white collagen fibre and it contain white collagen scattered form में होते हैं। मतलब उसमें स्कैटर्ड का मतलब हो गया बिखरे हुए फॉर्म में होंगे, ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा होगा। दे अकर इन रो, जो टेंडन होते हैं वो रो में पाए जाते हैं, बट वहीं अगर हम लिगामेंट को देखें तो वो स्कैटर्ड होंगे, बिखरे हुए होंगे, ठीक है। It located in muscle to bone, ठीक है। एक कनेक्ट क्या करता है, जो टेंडन होता है they connect bone to bone to muscle या मसल टू बोन। अब वहीं हम अदर हैंड में बात कर रहे हैं लिगामेंट की, तो they are connect bone to bone, one bone to another bone भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका रहा टेंडन एंड लिगामेंट, जिसमें आपको मैंने Connective Tissue के बारे में बताया, उसके टाइप्स के बारे में बताया, सेल्स के बारे में बताया, एरोलर टिश्यू के बारे में बताया। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में हम बेटा आपको एडिपोज टिश्यू, ठीक है, उसके फंक्शन, फिर स्केलेटन टिश्यू, देन हम ब्लड के बारे में, कार्टिलेज और बोन में भी हम डिफरेंशिएट पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हमारा पूरा ब्लड है। ब्लड में हम ब्लड और लीम पढ़ेंगे, प्लाज्मा और ल्यूकोसाइट्स के बारे में पढ़ेंगे, प्लाज्मा एंड कॉर्पल्स के बारे में पढ़ेंगे, इरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट, ब्लड प्लेटलेट्स के बारे में पढ़ेंगे, ए ग्रेनुलर, ग्रेनुलर पढ़ेंगे, जो leucocyte, monocyte, lymphocyte, neutrophil, basophil, eosinophil के सारे ऑल ये ब्लड कंपोनेंट के बारे में पढ़ के ये चैप्टर, ये Connective Tissue हमारा खत्म करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में बने रहिएगा, ठीक है, जिसमें हम ये चीजों को डेफिनेटली खत्म कर पाएँगे, वो भी इजी में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको बेनिफिशरी होने वाला है। अदरवाइज आप अगर कोई टॉपिक जिसमें से आपको मिसिंग हो रही है, कोई कंसेप्ट नहीं अच्छे से आ रहा है, वो कंसेप्ट आप कमेंट करिए, उसे हम दोबारा वीडियो लेक्चर्स में कंप्लेन उसे कवर करेंगे, समझा देंगे, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लो जो हम ये बता रहे थे आपको कि आ, देखो जो Connective Tissues होते हैं वो बेटा अलग-अलग हैं। Fibroblast produce fibre and matrix, adipose cell they store fat, plasma, plasma cell synthesize antibody, mast cell histamine, heparin and estrogen, ठीक है। मैक्रोफेज जो होते हैं बेटा वो फॉरिजन बॉडीज होते हैं, इम्यूनोसाइट्स जो होते हैं प्रोड्यूस एंटीबॉडी, ठीक है। Connective Tissue में जाओगे बेटा तो ये तीन तरह के होंगे, collagen fibre, elastin fibre and reticular fibres के बेस पे आपको ये मिल जाएँगे। तो आई होप ये लेक्चर्स आपको पसंद आया होगा, ठीक है। तो thank you for viewing and next video के लिए wait and subscribe my channel. Thank you.